ओल्डर लीफ हमेशा नीचे होती है, यंगर लीफ हमेशा ऊपर होती है। And such type of arrangement is said to be acropetal arrangement. और स्टिप्यूल की खास बात यह है कि ये हमेशा पेयर्स में नजर आते हैं और कहां पर लीफ बेस के दोनों तरफ। ये बड़ी सी पत्ती छोटे-छोटे लीफलेट में डिवाइड हुई है, क्यों? क्योंकि इंसीजन ने मिडरिब को टच किया है। तो हर छोटी लीफ के बेस पर बड नहीं दिखाई देगा। गेंदे में देखना हमेशा इसी तरीके से आपको स्टेम एक्सिस दिखाई देगा, वो बढ़ता चला जाता है क्योंकि उसका जो टिप है वो कभी कंज्यूम नहीं होगा फ्लावर बनाने में।
Hello students, welcome back to the RAFTAAR series with Yashika ma'am. और आज हम स्टार्ट करेंगे lecture number 2 of chapter morphology of flowering plants. इसके पहले वाले चैप्टर में बच्चों हमने ये डिस्कस किया था कि रूट मॉर्फोलॉजिकली कैसा होता है, different types and modification, and same goes with the portion of stem. आज हम जो स्टार्ट करने वाले हैं टॉपिक बच्चों, that is leaf. So let's start with the topic. Leaf क्या होता है बच्चों? Leaf, we know that leaf plural leaves बोल सकते हैं, सबको पता है, ठीक है। तो लीफ आपको पता है बच्चों कैसा होता है, ये एक्सपेंडेड पार्ट है, है ना। आपने देखा होगा ऐसा फुला हुआ पोर्शन होता है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, लीफ बोलते हैं, ठीक है। सो इसको हम क्या बोलते हैं, एक्सपेंडेड पोर्शन। क्या बोलते हैं बच्चों, एक्सपेंडेड पोर्शन, एक्सपेंडेड पोर्शन। इसका एक्सपेंशन जरूरी क्यों है? क्योंकि ये परफॉर्म करता है फोटोसिंथेसिस, और फोटोसिंथेसिस बेटर तब होता है बच्चों जब सरफेस एरिया ज्यादा हो। तो हम इसको बोलेंगे expanded as well as lateral organ, as well as lateral organ. किस पर्पस के लिए? For photosynthesis, for photosynthesis. Lateral क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि आपने देखा होगा अगर स्टेम की एक्सिस है तो लीफ ऐसे निकलते हैं ना लेटरल साइड में। एंड मोर ओवर बच्चों, जब आप प्लांट देखते हो, जब आप प्लांट देखते हो बच्चों, प्लांट में जब आप लीफ देखते हो तो कैसे अरेंजमेंट होती है उसकी? सिंथेसिस। कैसे अरेंजमेंट होती है? Let's draw. अगर ये स्टेम की एक्सिस है, ठीक है, तो ऐसे आपको यहाँ पर नीचे की तरफ बड़ी लीफ दिखाई देती है, उससे ऊपर जैसे जैसे आप चलते चलोगे, देखते चलोगे, जो लीफ की साइज है वो क्या होती जाएगी, छोटी होती जाएगी, इजंट it? ऐसे ही देखा होगा घर में तुलसी का पौधा होगा बच्चों, आप देख सकते हो। तो ये एक स्पेसिफिक अरेंजमेंट है। ये कैसी लीफ है? ये यंगर लीफ है। कैसी लीफ है बच्चों? एक यंगर लीफ है, ठीक है। ये कैसी लीफ है? एक ओल्डर लीफ है, बड़ी लीफ है। तो ओल्डर लीफ हमेशा नीचे होती है, यंगर लीफ हमेशा ऊपर होती है। And such type of arrangement is said to be acropetal arrangement. तो लीव्स किस फॉर्म में अरेंज होती हैं? लीव्स अरेंज होती हैं एक्रोपिटल मैनर में, acropetal arrangement. And what is acropetal arrangement? यहां पर लिख दिया है younger, younger at tip, and oldest at base. Such type of arrangement said to be acropetal arrangement. एक और चीज आपने नोटिस की होगी बच्चों कि कोई भी नई चीज पहले भी बता रखा है वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है, वो नोड से ओरिजिनेट होती है, है ना, नोड से। तो जा, पत, आप देखना ध्यान से बच्चों, पत्ती, नई पत्ती हमेशा कहाँ से आती है, नोड से आती है। This is what, this is node. क्योंकि नोड के पास क्या होता है बच्चों, नोड के पास मेरिस्टेम होता है, और ये मेरिस्टेम कहाँ पर है, शूट पे है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, शूट मेरिस्टेम। ठीक है, तो हम इसको क्या लिखते हैं, they are born at node. पैदा कहाँ होती है, नोड पर, और अराइज कहाँ पर होती है, they arise from shoot meristem, they arise from shoot meristem. जो हमारे फोटोसिंथेसिस का हमने पार्ट तो लिख लिया बच्चों की फोटोसिंथेसिस का ऑर्गन क्या होता है, फोटोसिंथेसिस का ऑर्गन होता है leaf. But apart from leaf इनके और क्या function, sorry apart from photosynthesis इनके और क्या काम हो सकते हैं बच्चों, हमने ट्रांसपोर्ट पढ़ा हुआ है। ये लीफ है, लीफ के पास एक ओपनिंग होती है और उस ओपनिंग को हम क्या बोलते हैं, उस ओपनिंग को बोलते हैं हम स्टोमेटा। क्या बोलते हैं बच्चों, स्टोमेटा। और इसी स्टोमेटा के थ्रू क्या निकलता है, इसी स्टोमेटा के थ्रू पानी निकलता है in the form of vapour. और इस पानी के निकलने को in the form of vapour हम क्या बोलते हैं, हम इसको बोलते हैं ट्रांसपिरेशन। तो आप सबको पता है बच्चों ट्रांसपिरेशन कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने ट्रांसपोर्ट वाला चैप्टर पढ़ चुका है। तो ये ट्रांसपिरेशन कौन करा रहा है, ये ट्रांसपिरेशन भी हमारी लीफ करा रही है। तो हम क्या लिखेंगे, इनका और क्या काम है लीफ का, दे कंटेन स्टोमेटा, और स्टोमेटा का पर्पस क्या होता है, ट्रांसपिरेशन। क्या होता है बच्चों, ट्रांसपिरेशन। ठीक है, सो ये हो गया हमारा ए लीव्स या you can say leaf के बारे में। अगर मैं सिर्फ एक लीफ की बात करूं, सिर्फ और सिर्फ एक लीफ की बात करूं, तो एक लीफ में we say they have three parts. Leaf has three parts. कौन कौन से पार्ट्स बच्चों, एक एक करके डिस्कस करते हैं, अभी डायग्राम दिखाती हूँ। जो सबसे ऊपर पार्ट होता है बच्चों, जिसमें आपका मिड रिब, आपको वेन्स, वेनलेट्स दिखाई देते हैं, उसको बोलते हैं एपीपोडियम। जो लीफ की डंडी होती है जिसको हम पेटियोल बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम मीजोपोडियम। और जो लीफ का बेस होता है, जो स्टेम से कनेक्टेड होता है, उसको हम बोलते हैं हाइपोपोडियम। क्या बोलते हैं बच्चों, hypopodium. Let's have a look of the diagram, the structure of leaf. ये आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा होगा बच्चों, है ना। तो आप खुद देख सकते हो इसके तीन हिस्से कौन कौन से। ये पूरा का पूरा हिस्सा, इसको हम बोलते हैं एपीपोडियम।
पहला हिस्सा। एपी क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि ये सबसे अपर पार्ट है लीफ का। इसके बाद लीफ की डंडी दिखाई दे रही है आपको। इस डंडी को हम पिटियोल बोलते हैं और इस हिस्से को, क्योंकि बीच का हिस्सा है, हम इसको क्या बोलते हैं बच्चों? मीजोपोडियम। मीजो स्टैंड्स फॉर बीच बीच के लिए, इंटरमीडिएट के लिए, ठीक है। उसके बाद ये देखो, ये लीफ की जो डंडी है ये किससे कनेक्टेड है? ये एक स्टेम की ब्रांच से कनेक्टेड है, ठीक है। तो ये जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, ठीक है, ये लीफ का बेस है। क्या है? लीफ का बेस, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं हम? लीफ बेस। और बेस मतलब सबसे नीचे वाला पार्ट है, सबसे नीचे वाला हिस्सा है लीफ का, इसीलिए इसको बोला जाता है हाइपोपोडियम। क्या बोला जाता है? <coughs> जस्ट सेकेंड, हाँ, हाइपोपोडियम। तो आप खुद देख सकते हो बच्चों, leaf has how many part? It has three parts. Now let's talk about what do you mean by this epipodium. ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ना बच्चों, इसको एपीपोडियम बोलते हैं ऊपर की तरफ। और ये पूरा स्ट्रक्चर क्या कहलाता है? ये कहलाता है लैमिना, या तुम उसको बोल सकते हो लीफ लैमिना। क्या बोल सकते हो? Leaf lamina. लीफ लैमिना का ये क्या है? सबसे ऊपर का पार्ट, तो हम इसको क्या बोलते हैं? हम इसको बोलते हैं लीफ का एपेक्स, ठीक है। आप देखते हो, जैसे आपने गुड़हल की अगर पत्ती देखी होगी बच्चों, तो गुड़हल की पत्ती में ऐसे आपको मार्जिन्स दिखाई देती हैं, ये ऐसे ऐसे कट्स मौजूद हैं, इनको क्या बोलते हैं? लीफ की मार्जिन्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लीफ की मार्जिन्स बोलते हैं। ये जो बीच में प्रोमिनेंट आपको दिखाई दे रहा है, इसको क्या बोला जाता है बच्चों? इसको बोला जाता है मिडरिब। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हम मिडरिब, है ना। और ये जो निकल रही है इससे, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं बच्चों, this is called as vein. और इससे जो निकल रहा है, ऐसे नेटवर्क बना रहा है, इसको हम बोलते हैं वेनलेट्स। क्या बोलते हैं? वेनलेट्स। तो वेन्स हो गया, वेनलेट्स हो गया, मिडरिब हो गई, एपेक्स हो गया, मार्जिन हो गया, ये सब किस में आ रहा है? ये लीफ लैमिना में आ रहा है। और लीफ लैमिना किसका पार्ट है बच्चों? लीफ लैमिना एपीपोडियम का पार्ट है, ठीक है, एपीपोडियम का पार्ट है। नेक्स्ट है इसकी डंडी। डंडी देखो बीच में है, तो स्टॉक देखो, पिटियोल को हम डिफाइन कैसे करते हैं बच्चों? पिटियोल को हम कैसे डिफाइन करते हैं? पिटियोल को हम बोलते हैं लीफ की डंडी है। क्या है? लीफ की डंडी। तो हम इसको डिफाइन करेंगे, it is the stalk of leaf, ठीक है, it is what? It is the stalk of leaf, पहला पॉइंट। अब ये क्या कर रही है? ये लीफ को होल्ड कर रही है, इजंट it बच्चों? तो हम इसको लिखेंगे इट होल्ड लीफ, ठीक है। किसकी तरफ? यही है जो लीफ को पकड़े हुई है, ये लीफ समझ लो, ये उसकी डंडी समझ लो। तो यही है जो लीफ को होल्ड कर रही है टुवर्ड्स सनलाइट। और सनलाइट आपको पता है लीफ के लिए जरूरी क्यों है बच्चों? For the process of फोटोसिंथेसिस। और ये है इसकी डंडी, ये लीफ को होल्ड कर रही, हवा चलती है तो लीफ को ऐसे ऐसे करती है, इसको हम क्या बोलते हैं? फ्लटर। और आप ऐसे ऐसे करो तो आपको भी ठंडी हवा मिलेगी। तो पेटियोल लीफ को ऐसे ऐसे करवा रहा है तो उससे क्या मिल रहा है? लीफ को फ्रेश एयर मिल रहा है, तो एक तरीके से कूलिंग में भी मदद कर रहा है, ठीक है। तो हम लिखेंगे कि पेटियोल फ्लटर्स इन विंड, और इसके फ्लटरिंग से क्या हो रहा है? It is bringing fresh air, it brings fresh air. तो ये कुछ फंक्शन है किसके? पेटियोल के। उसके बाद हमारा तीसरा पोर्शन है बच्चों लीफ बेस, जो कि कनेक्ट कर रहा है लीफ को स्टेम की ब्रांचेस से। किसकी? स्टेम की ब्रांचेस से, ठीक है। सो ये हमारे तीन पार्ट्स हैं। अच्छा, पेटियोल जरूरी नहीं है बच्चों के सारे लीफ के पास हो ही हो, हम इसको ऐसे लिखते हैं, if petiole present that leaf is called as petiolate leaf. क्या बोलते हैं उसको? Petiolate leaf. For example this is a petiolate leaf. आपको प्रोमिनेंट इसकी डंडी दिखाई दे रही है, किसी किसी में नहीं दिखाई देती या प्रोमिनेंटली एब्सेंट होता है। अगर पेटियोल एब्सेंट है तो ऐसी लीफ को हम सेसाइल लीफ बोलेंगे। क्या बोलेंगे बच्चों? सेसाइल लीफ, ठीक है। ये हमारा किसका फंक्शन हो गया बच्चों? पेटियोल के बारे में। आप फिर आप देख सकते हो लीफ बेस, देख सकते हो ना बच्चों लीफ बेस। तो लीफ बेस क्या है? लीफ बेस हमने देख लिया, लीफ बेस बेस है लीफ का, नाम में इसका मतलब छुपा हुआ है। ये क्या है? ये बेस है लीफ का, ठीक है, सबसे नीचे की तरफ प्रेजेंट होता है। अब हमारी एनसीईआरटी क्या लिखती है बच्चों कि लीफ बेस दो टाइप के हो सकते हैं। ये हो सकते हैं फूले हुए, swollen leaf base. Swollen leaf base किसमें मिलेंगे? ये मिलेंगे लेग्यूमिनस प्लांट में। अगर आपने दाल की कोई खेती देख रखी है बच्चों, दाल वाला प्लांट देख रखा है, तो उसकी लीफ का जो लीफ बेस है वो फुला हुआ होगा। मटर अगर देख रखा है, सोयाबीन अगर देख रखा है, नहीं देख रखा है तो हमारे पास वर्चुअल डायग्राम है, ठीक है। और ये शीत लाइक हो सकती है। शीत लाइक किसमें होती है बच्चों? शीत लाइक होगी ग्रासेस में। ग्रासेस मतलब मोनोकॉट्स, ठीक है। आप देखो ये रहा डायग्राम, ये रहा डायग्राम, आप देख सकते हो ये क्या है, ये पेटियोल है और पेटियोल के जस्ट नीचे क्या होता है, लीफ बेस, वो पोर्शन जो उसको इससे कनेक्ट कर रहा है। तो आप ये देखो ये लीफ बेस फूला हुआ नहीं है, तो इसी फूले हुए लीफ बेस को हम क्या बोलते हैं बच्चों, पल्विनस। और ये किसका कैरेक्टरिस्टिक होता है, लेग्यूम प्लांट का, लेग्यूमिनस प्लांट का।
ठीक है, अब यहाँ पर देखो, ये देखो, अब ग्रास कितने पतले होते हैं ना बच्चों, उनकी लीफ ही कितनी पतली है, तो ऑब्वियसली जो उनका लीफ का बेस होगा वो भी पेपर लाइक थिन होता है, शीट लाइक। इसीलिए देखो यहाँ पर, ये देखो, ये पतला सा जो है ना, ये है इसका लीफ बेस। यहाँ पर भी देखो प्रोमिनेंटली दिखाया हुआ है, ये है लीफ, ये है स्टेम। लीफ को जो पोर्शन स्टेम से कनेक्ट कर रहा है उसको हम बोलते हैं लीफ बेस। और आप देखो कितना शीट लाइक है, ऐसे लीफ बेस को हम क्या बोलते हैं, शीथिंग लीफ बेस या sheath like leaf base, and this is the characteristic of grass. ठीक है, किसका कैरेक्टरिस्टिक है बच्चों, ग्रास का। तो ये हमारी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट हम किसकी बात करेंगे बच्चों, नेक्स्ट हम बात करेंगे स्टिप्यूल की। स्टिप्यूल समझाने के लिए let me show you this diagram. आप देखो बच्चों, ये हमारा लीफ बेस था, लीफ बेस के एक इधर और एक इधर आपको कांटे जैसे स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे होंगे। मैं रब कर दे रही हूँ सो that तुम आप देख सको। ये देखो, ये पॉइंटेड स्ट्रक्चर, ये देखो, ये देखो, ये एक ऐसे बना हुआ है और एक ऐसे बना हुआ है। देखने में it is a reduced leaf like structure. और स्टिप्यूल की खास बात यह है कि ये हमेशा पेयर्स में नजर आते हैं और कहां पर, लीफ बेस के दोनों तरफ। ठीक है, और स्टिप्यूल जरूरी नहीं है बच्चों सब में हो। ठीक है, तो हम इसको क्या लिखेंगे, हम ऐसे लिखेंगे, हम लिखेंगे पहला, it is what, it is reduced leaf like structure, reduced leaf like structure present on side of leaf base. और कितने हमेशा होते हैं, पेयर में, दैट मीन्स दो, इट अकर इन पेयर्स। जैसे यार बेर, बेर खाते हैं हम, तो अगर बेर का, बेर का पेड़ देखा होगा बच्चों, तो बेर के पेड़ में कांटे होते हैं, होते हैं ना, तो वो कांटे क्या हैं, बेर में स्टिप्यूल होता है, बट वो स्टिप्यूल मॉडिफाई हो जाता है कांटों के फॉर्म में, तो उसको हम बोलते हैं स्टिपुलर स्पाइंस। ठीक है, या कभी कभार वो टेंड्रल कॉइल्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, हम उसको बोलते हैं स्टिपुलर टेंड्रल। क्यों? क्योंकि स्टिप्यूल का मॉडिफिकेशन है। तो इस चीज को लिख लेते हैं बच्चों। ये देखो, ये बनाया हमने इसका पेट्यूल, पेट्यूल के नीचे एक थोड़ा सा डिस्टिंग्विश करने के लिए फुला हुआ लीफ बेस बना दे रहे हैं बच्चों। This is leaf base. Leaf base के दोनों तरफ क्या प्रेजेंट होती है, स्टिप्यूल। लीफ बेस के दोनों तरफ क्या होती है बच्चों, स्टिप्यूल। इस तरीके की क्या है ये स्टिप्यूल। अब ये जो स्टिप्यूल है ये मॉडिफाई हो सकती है, ये स्टिप्यूल क्या हो सकती है बच्चों, मॉडिफाई हो सकती हैं। अगर ये स्टिप्यूल ऐसे कॉइल्ड स्ट्रक्चर में, ऐसे कॉइल्ड स्ट्रक्चर में मॉडिफाई हो जाएं तो इनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं स्टिपुलर टेंड्रल।
ठीक है, क्यों मॉडिफाई हुए हैं? मॉडिफाई हुए हैं, आपको पता है टेंड्रिल कब बनता है, for the formation of, sorry, to provide support, है ना। और ये किस में मिलते हैं बच्चों? ये मिलते हैं स्माइलेक्स में। अभी मैंने आपको बेर का एग्जाम्पल दिया था कि बेर के पेड़ में क्या होते हैं, कांटे होते हैं, तो वो कांटे किसका मॉडिफिकेशन है? इसी स्टिप्यूल का मॉडिफिकेशन है, ठीक है। तो ये स्टिप्यूल ने क्या बना लिया? कांटा बना लिया, तो हम इसको क्या बोलेंगे? स्टिपुलर स्पाइंस। इसका एग्जाम्पल है बेर, जिसका नाम होता है साइंटिफिकली जिजिफस। आप भूल जाओ तो ब्रैकेट में बेर लिख सकते हो, ठीक है। सो ये हो गया है किसका बच्चों? स्टिप्यूल के बारे में। आगे चलते हैं और डिस्कस करेंगे about different parts of the leaf. Okay, so let's start the other part बच्चों। स्टिप्यूल के बाद स्टिप्यूल पढ़ लिया था, लीफ बेस पढ़ लिया था, next let's talk about the venation. बच्चों वेनेशन क्या होता है? जैसे आप यहाँ पर ये लीफ देख रहे हो, ठीक है, तो आपको यहाँ पर वेन्स और वेनलेट्स की, जैसे वेन्स और वेनलेट्स क्या होता है, अभी हमने डिस्कस किया था कि ये जो, ये क्या है हमारा मिडरिब है, ठीक है, मिडरिब से जो निकल रहा है इसको हम वेन्स बोल रहे हैं, और जो वेन से ऐसे ऐसे बाइफर्केशन हो रही है इसको हम क्या बोल रहे हैं, वो वेनलेट्स बोल रहे हैं। तो जब वेनलेट्स प्रेजेंट होती है तो ऐसा जाल जैसा स्ट्रक्चर बनता है, जाल मतलब नेटवर्क। तो ऐसे वेनेशन को क्या बोलते हैं बच्चों? रेटिकुलेट। रेटिकुलेट का मतलब ही क्या होता है? रेटिकुलेट मीन्स नेटवर्क लाइक। इसका मतलब क्या होता है बच्चों? नेटवर्क। तो ये कब मिलेगा, नेटवर्क कब मिल रहा है बच्चों, कौन बना रहा है? जब वेन्स और वेनलेट्स दोनों मौजूद हों, वेन्स और वेनलेट्स दोनों मौजूद हों, ठीक है, वेन्स और वेनलेट्स दोनों मौजूद होंगे तो हमें जाल नेटवर्क बनेगा, और ऐसे वेनेशन को हम रेटिकुलेट वेनेशन बोलते हैं। और ये किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है बच्चों? डाइकॉट्स। जैसे डाइकॉट्स में क्या, पीपल सबने देखा है, नीम की पत्तियां सबने देखी हैं, है ना, रोज आप सबने देखा होगा, रोज तो ऑब्वियसली सबने देखा होगा बच्चों, लीव भी देखा होगा, चाइना रोज, ये सारे डाइकॉट्स हैं और सब में आपको ऐसा नेटवर्क दिखाई देता है। दैट इज वाई ये सारे किसके एग्जाम्पल हो गए? रेटिकुलेट वेनेशन के। तो हम यहाँ पर वेनेशन कैसे डिफाइन करेंगे? Venation is nothing but it is the arrangement of, it is the arrangement of veins and veinlets. अब बच्चों घास देखा होगा, ठीक है, घास में कैसा होता है, देखो यहाँ पर, यहाँ पर जैसे मैं एक पत्ती बना रही हूँ बच्चों, ठीक है, दो पत्तियां बना रही हूँ to explain what you mean by parallel venation. हमें लगता है ना कि पैरेलल वेनेशन क्या है, जब ऐसे ऐसे वेन्स निकले तो पैरेलल है। बच्चों बिल्कुल ये पैरेलल है, बिल्कुल ये पैरेलल है, है ना, बट अगर इस तरीके का वेनेशन हो ना कि वेन्स आपस में एक दूसरे के पैरेलल हैं, इसको भी हम पैरेलल वेनेशन ही बोलते हैं, इसको भी हम पैरेलल वेनेशन ही बोलते हैं, इजंट इट?
तो कंफ्यूज मत होना, कंफ्यूज मत होना, this is also parallel and this is also parallel venation. तो यहाँ पर डिफरेंस क्या है बच्चों, यहाँ पर आपको वेन्स तो दिखाई दे रहा है, मिडरिब भी दिखाई दे रहा है, बट व्हाट इज एब्सेंट, क्या नहीं दिखाई दे रहा आपको? वेनलेट्स। और अगर वेनलेट्स नहीं है तो ऑब्वियसली जाल नहीं बन रहा, नेटवर्क नहीं बन रहा। और क्योंकि यहाँ पर वेन्स और वेनलेट्स की अरे सॉरी वेन्स की अरेंजमेंट आपस में पैरेलल है, such type of venation is known as, such type of venation is known as parallel venation. Parallel venation, parallel मतलब एक दूसरे से सीधे सीधे अरेंज्ड है। और ऐसा क्यों हुआ है बच्चों? वेन्स तो प्रेजेंट है बट क्योंकि वेनलेट्स नहीं है, network is absent, network is absent. और ये किसका फीचर है बच्चों? ये फीचर है मोनोकॉट्स का। मोनोकॉट्स के बच्चों आपको एग्जाम्पल याद होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल राइस, वीट, घास देखते हो बच्चों, दूब ग्रास, ग्रास लिख देती हूँ, ठीक है, ओट, बार्ले, मेज, शुगर केन, ये सारे के सारे क्या हैं बच्चों? मोनोकॉट्स के एग्जाम्पल हैं, where you get to see this kind of arrangement of veins. बच्चों इसके कुछ एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन याद रखना। यहां पर मैंने ऐसे मोनोकॉट्स के नाम लिखे हुए हैं, for example Smilax, Colocasia, Alocasia, Dioscorea, ये सारे मोनोकॉट्स हैं। अगर ये मोनोकॉट्स हैं बच्चों तो इनके पास कैसी वेनेशन होनी चाहिए थी? Parallel venation. बट इनके पास कैसी वेनेशन है? रेटिकुलेट, नेटवर्क वाली वेनेशन है। तो ये इसके एक्सेप्शन है बच्चों। इधर मैं डाइकॉट्स के एग्जाम्पल भी लिख देती हूँ। पीपल लिख लो, मैंगो लिख लो, नीम लिख लो, चाइना रोज, ये सारे के सारे क्या हैं बच्चों? ये सारे के सारे डाइकॉट्स हैं, ठीक है। Next, moving on to the next, let's talk about the types of leaves, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों, let's talk about the types of leaves. तो दो टाइप्स आपको दिखाई दे रही है, one is simple and one is compound. अच्छा, सिंपल मतलब क्या होता है? मैं आपको दो लीफ बना करके देती हूँ बच्चों, एक ए लीफ और एक बी लीफ। आपको आइडेंटिफाई करना है कौन सी सिंपल है और कौन सी कंपाउंड है, ठीक है। ये बनाइए मैंने, ये this is a leaf, this is B leaf. आधा सेकेंड दे रही हूँ बच्चों, सोचो ए और बी में कौन सी सिंपल है और कौन सी कंपाउंड है, ठीक है। सोच लिया होगा, इतना टाइम तो मिल गया है। तो बहुत सारे बच्चों का जो जवाब आया होगा बच्चों वो ये है that A is a simple leaf, क्योंकि इसमें कोई डिजाइन नहीं है, कोई कट्स नहीं है, तो आपको लग रहा होगा सिंपल। बच्चों लेट मी टेल यू, ये ए और बी जो दोनों ही पत्तियां ब्लैक बोर्ड पर आपको दिखाई दे रही हैं, इतना तो बुद्धि लगा लेते कि मैम ने अगर सिंपल के नीचे बनाया तो ऑब्वियसली इसका रिलेशन थोड़ा सिंपल से ही होगा, सिंपल से ही होगा, है ना। तो यस बच्चों, दोनों ही सिंपल लीफ है। यहाँ इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है, क्यों इसको बोल रहे हैं? देखो तरीका डिफाइन करने का अलग है। दिस इज सिंपल वाई, क्योंकि इसकी ये जो लीफ लेमिना है, बच्चों हमने बोला था ना इस पूरे स्ट्रक्चर को क्या बोला जाता है, लीफ की लैमिना। अगर लीफ की लैमिना एंटायर हो, एंटायर का मतलब कंप्लीट, मतलब कहीं भी आपको कट्स नहीं दिख रहे, जैसे यहाँ पर ये कट्स है ना, यहाँ पर ये कट्स हैं, कट्स बोलो, इंसीजन बोलो या मार्जिन्स बोलो, यहाँ पर ये सब प्रेजेंट है बट यहाँ पर कोई कट नहीं है, कोई टूटा फूटा पोर्शन नहीं है, है ना। तो हम ऐसे लीफ लैमिना को एंटायर, एंटायर मतलब कंप्लीट, तो such type of leaf is said to be simple. बच्चों ये भी सिंपल ही है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये जो मिडरिब है, this midrib is not touching, is not touching the incision. When midrib does not touch the incision, ऐसी लीफ को हम क्या बोलते हैं? ऐसी लीफ को हम सिंपल बोलते हैं। तो दोनों ही सिंपल है। और जब यही मिडरिब इंसीजन को टच कर जाए, ठीक है, तो क्या होता है, ये छोटे-छोटे लीफ में, जिसको हम लीफलेट्स बोलते हैं, उनमें डिवाइड कर, जैसे नीम में, नीम में क्या होता है बच्चों, देखो कैसे नीम की ये पत्तियाँ सबने देखी होंगी, तो आपने ये देखा होगा ये क्या मिलते हैं, ये छोटे-छोटे लीफलेट्स मिलते हैं। क्या है बच्चों, ये छोटे-छोटे लीफलेट्स हैं। ये लीफलेट्स क्यों मिला कि जब इंसीजन टचेस द मिडरिब, एक सेकेंड बच्चों यहाँ पर उल्टा हमने लिख लिया है, एक सेकेंड, इसको ऐसे लिखेंगे, ये कट्स हमने डिफाइन किया था, इसको ऐसे लिखेंगे कि व्हेन इंसीजन, इंसीजन मतलब margin, when incision does not touch midrib, when incision does not touch midrib, ऐसी लीफ को हम सिंपल लीफ बोलते हैं, क्योंकि अगर ये इंसीजन इस मिडरिब को टच कर जाएगा तो ये इतनी बड़ी लीफ छोटे-छोटे लीफ में डिवाइड हो जाती है। उस छोटे-छोटे लीफ को हम क्या बोलते हैं, लीफलेट्स, और ये सारी लीफ क्या बन जाती है, कंपाउंड लीफ। तो देखो हमारी एनसीईआरटी कंपाउंड को कैसे डिफाइन करती है बच्चों, when incision touches the midrib, incision क्या होता है बच्चों, यहाँ पर देखो लेबल्ड है, when incision touches the midrib, touches the midrib, leaflets are obtained, leaflets are obtained. अब इसमें खास बात यह है बच्चों कि अब आपको ये जो एक्सिस दिखाई दे रही है जिसपे ये सारे लीव्स अरेंज्ड है, इसको हम क्या बोलते हैं, रैकिस। अब ये मिडरिब नहीं है क्योंकि मिडरिब कौन बन गया है, मिडरिब इस लीफ के रिस्पेक्ट में बन गया है, ठीक है। अब इन सब छोटी-छोटी लीफ का अपना क्या है, मिडरिब, और ये जो कॉमन एक्सिस है हम इसको क्या बोलते हैं बच्चों, इस कॉमन एक्सिस को हम डिफाइन करते हैं रैकिस। तो ये इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है, सिंपल में या हो सकता है इंसीजन्स प्रेजेंट ही ना हो, लीफ लैमिना एंटायर हो, या हो सकता है इंसीजन प्रेजेंट है बट वो मिडरिब को टच नहीं कर रहे। जब ये इंसीजन्स मिडरिब को टच कर देते हैं तो छोटे-छोटे लीफ मिल जाती है, लीफलेट्स मिल जाता है, इसको हम बोलते हैं कंपाउंड लीफ। अब कंपाउंड के भी क्या है बच्चों, कंपाउंड के भी हैं दो टाइप्स, कंपाउंड के भी हैं दो टाइप्स, देख लो कौन से दो टाइप्स हैं।
डायग्राम से ही समझ में आएगा बच्चों, चैप्टर का नाम ही MORPHOLOGY है, ठीक है। या तो आप अपने आँगन टेरेस में जाकर के देख सकते हो या तो वर्चुअली डायग्राम की हेल्प ले सकते हो। तो कंपाउंड में दो टाइप है, एक पिनेटली और एक पामेटली। अभी जो मैंने डायग्राम बनाया था ना बच्चों, ये, ये खुद में जो डायग्राम बनाया था ना, ये कैसा डायग्राम है? पिनेटली। और ये किसका एग्जाम्पल बनाया था मैंने? नीम का। तो पिनेटली में यही होता है कि आपको एक कॉमन एक्सिस दिखाई देती है, दैट इज रैकिस, और बहुत सारे लीफलेट्स अरेंज होते हैं इस तरीके से, और हर लीफलेट का अपना एक मिडरिब होता है। अब हमने पढ़ा था बच्चों कि ये जो लीफ की डंडी है, ये जो लीफ की डंडी है, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं पिटियोल, ठीक है, ऐसे ही पढ़ा था। लेकिन जब हम लीफलेट्स की बात करते हैं ना, जब हम लीफलेट्स की बात करते हैं तो देखो कै-, कैसे बोलते हैं, ये देखो एक सेकेंड, पहले मैं आपको वो पुराना डायग्राम दिखाती हूँ। ये देखो, यहाँ पर आपको, आपको एक और लेबलिंग दिखाई दे रही है, किसकी? एक्सिलरी बड की। तो एक्सिलरी बड कहाँ पर प्रेजेंट होता है? देखो ये एक्साइल का एंगल बन रहा है, ठीक है, या ऐसे नहीं तो हमने क्या समझा था, हमने समझा था कि वो बड जो नोड पर बने वो एक्सिलरी है। अब अगर पत्ती यहाँ से निकल रही है तो ऑब्वियसली नोड यही है, और नोड पर यहाँ की तरफ क्या बन गया है बच्चों, यहाँ की तरफ बन गया है बड। तो जो बड नोड पर बने उसको हम क्या बोलते हैं? एक्सिलरी। देखो यहाँ पर दिखा भी रहे हैं, ठीक है, दिस इज एक्सिलरी बड। तो हमें पता है एक्सिलरी बड कहाँ मिलेगा, एक्सिलरी बड मिलता है पिटियोल के बेस में, ठीक है। तो एनसीईआरटी ने एक बात लिखी हुई है बच्चों, let me show you the diagram. ये देखो, ये डायग्राम है, ठीक है, ये सारे क्या हैं बच्चों, ये छोटे-छोटे लीफलेट्स हैं। ये क्या है? लीफलेट्स हैं। हर लीफलेट्स के अपना क्या होगा बच्चों, मिडरिब होगा, और जिस एक्सिस पर ये लगे होते हैं इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं रैकिस। बच्चे पैचेस भी बोलते हैं, याद रखने से मतलब है। तो यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है नोट में कि note that there is a bud at the base of the petiole but not at the base of the leaflet. अब ये लीफलेट है, ये सारी की सारी क्या है, लीफलेट है। आपको लीफलेट के बेस में यहाँ पर कोई बड दिखाई दे रहा है? No, there is no bud. जो भी आपको बड दिखाई देगा, क्योंकि तो ये बड़ी सी पत्ती थी ना, ये बड़ी सी पत्ती छोटे-छोटे लीफलेट में डिवाइड हुई है। क्यों? क्योंकि इंसीजन ने मिडरिब को टच किया है। तो हर छोटी लीफ के बेस पर बड नहीं दिखाई देगा। बड कहाँ पर मिलेगा? पिटियोल के नीचे, मतलब कॉमन पॉइंट में पिटियोल के नीचे। ये देखो, इसको डिफाइन किया हुआ है petiole of, petiole of compound leaf. So yes, this is the point which is there in the NCERT. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, यहाँ पर लिखा हुआ है that there is a bud at the base of the petiole but not at the base of leaflets, ठीक है। सो ये हमारा क्या हो गया, पिनेटली कंपाउंड। पामेटली में क्या होता है, हमारा पाम है, पाम की जो पाँचों उंगली है ये कॉमन एक पॉइंट से आपको निकलते हुए दिखाई दे रही है, that is, this is what, this is wrist, जो आपको नॉर्मली दिखाई देता है बच्चों मॉर्फोलॉजिकली।
अब यहाँ पर क्या होता है, पाम देखो अपीयरेंस इसका इसी टाइप का है, जैसे हमारा ये जो सारे डिजिट्स हैं ये इधर से निकल रहे हैं, यहाँ पर भी कॉमन पॉइंट होता है। ये क्या है, पिटियोल, लीफ की डंडी। पिटियोल का ये क्या है, ये टिप है, ये क्या है, टिप है। तो tip of petiole is the common point. ये क्वेश्चन आता है बच्चों की कौन सा कॉमन पॉइंट है जहाँ से सारी पामेटली लीफ ओरिजिनेट होती है। So that is the tip of the petiole. Tip of the petiole से आप देखो ये भी निकल रहा है, ये भी निकल रहा है, ये सारे लीफलेट्स निकल रहे हैं। तो इस लीफलेट्स की आपको मिडरिब तो दिखाई दे रही है, सारे लीफलेट्स की आपको मिडरिब तो दिखाई दे रही है, बट क्या यहाँ पर कोई रैकिस है? नहीं। तो हम इसको क्या लिखेंगे, there is no rachis present. तो इसमें और इसमें मिडरिब दोनों में है, but you can see difference किसका है, इसका है। ठीक है बच्चों, इसका एग्जाम्पल हमने पढ़ लिया था, that is नीम। इसका एग्जाम्पल क्या लिखती है NCERT, silk cotton, silk cotton, palm like arrangement. ठीक है बच्चों, ये एनसीईआरटी की लाइन है, थोड़ा छोटा लिखा हुआ है, आप एनसीईआरटी में भी टिक कर सकते हो और नोट्स में लिख भी सकते हो। ओके, आगे चलते हैं बच्चों, नेक्स्ट बात करेंगे हम Phyllotaxy की। किसकी? Phyllotaxy. Okay, so the next slide is about the phyllotaxy. Phyllotaxy क्या होती है बच्चों? फाइल, फाइल वर्ड, फिलो वर्ड आ गया, जैसे फाइल आपको दिखाई दे रहा है, इसका मतलब क्या होता है बच्चों? इसका मतलब होता है leaves. Taxy it is related to the arrangement. तो हम Phyllotaxy क्या डिफाइन करते हैं? It is the arrangement of leaves. तो आपको पढ़ना है बच्चों यहाँ पर तीन टाइप्स। आपको साइड में डायग्राम भी बना हुआ दिखाई दे रहा है, हम अपना डायग्राम भी बनाएँगे बच्चों। सो ऑल्टरनेट क्या होता है बच्चों? ये है स्टेम, स्टेम पर क्या प्रेजेंट होते हैं? नोड्स। तो ये हमने बना दिया गार्ड जैसे स्ट्रक्चर जिसको हम बोलते हैं नोड। अब आपको पता है पत्तियाँ हमेशा नोड से आती हैं, नोड के पास क्या है बच्चों? मेरिस्टेम है। तो जब एक नोड पर एक ही पत्ती निकले और दूसरे नोड से जब निकल रही तो ऑल्टरनेट डायरेक्शन। आप देखो यहाँ पर, यहाँ पर नोड है, इस नोड से एक पत्ती निकली, कलर चेंज करती हूँ, ये देखो इस नोड से एक पत्ती निकली, फिर इस नोड से एक पत्ती निकली। आपको हमेशा एक नोड से एक ही पत्ती निकलते हुए दिखाई दे रही है। So what is alternate? Alternate को हम लिखेंगे बच्चों one leaf at a node, one leaf at a node. और इसका एग्जाम्पल क्या होता है बच्चों? इसका एग्जाम्पल है चाइना रोज, गुड़हल। गुड़हल बच्चों होगा घर में, है ना, जाओ और देखो, आपको इसी तरीके के लीव्स के अरेंजमेंट दिखाई देंगे। What else? Mustard, sunflower, इन सारे पेड़ में पत्तियां ऑल्टरनेट Phyllotaxy में अरेंज्ड होती है। नेक्स्ट इज ऑपोजिट। ऑपोजिट आपको पता है, एक इधर तो एक इधर। तो आप देखो, एक बनाओ स्टेम, स्टेम में बनाओ नोड, स्टेम में क्या बनाओगे बच्चों? नोड। अब अगर एक नोड से दो पत्तियां निकलें, एक इधर से और एक इधर से, ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो ऐसे Phyllotaxy को क्या बोलते हैं? ऑपोजिट Phyllotaxy. और ये कब पॉसिबल है बच्चों? जब एक नोड पर कितनी लीफ हो? दो। सो हम इसको लिखेंगे दो leaf, two leaf at a node, ठीक है। और ये कहाँ पर होता है बच्चों? अमरूद खाते हो, थोड़ा उसकी पत्तियों पे भी गौर फरमा लिया करो, आपको ऑपोजिट Phyllotaxy मिलेगा। तुलसी की हम पूजा करते हैं ना बच्चों, तुलसी में भी देख लेना आपको ऑपोजिट Phyllotaxy मिलता है इस टाइप का, ठीक है। मदार का एक पेड़ होता है जिसको हम कैलोट्रोपिस बोलते हैं, उसमें भी आपको ऑपोजिट Phyllotaxy ही दिखती है। So this is opposite Phyllotaxy, ठीक है। उसके बाद है वर्ल्ड, ठीक है। उसके बाद क्या है? वर्ल्ड। वर्ल्ड मतलब गुच्छा, इस तरीके का। आप देखो यहां पर ये एक नोड है, कलर चेंज करने दो बच्चों, ये देखो यहां पर ये एक नोड है, ये दूसरा नोड है। एक नोड से एक दो तीन चार पांच लीफ यहाँ, यहाँ पर भी एक दो तीन चार पांच लीफ यहाँ। दैट मीन्स अगर एक नोड से बहुत ज़्यादा पत्ती निकलती, लीफ निकलती है, गुच्छे में निकलती है, तो जो ग्रुप बनता है पूरा का पूरा उसको हम बोलते हैं वर्ल्ड Phyllotaxy. तो हम इसको बनाते हैं बच्चों, ये बना लो स्टेम, ये बना लो दो नोड। अब एक नोड पर दो से ज़्यादा पत्तियां दिखाना, एक दो तीन चार, ये देखो इस तरीके से। यहाँ पर भी एक दो तीन चार। तो हम वर्ल्ड को डिफाइन करेंगे more than two leaf at a node, at a node. For example बच्चों एनसीईआरटी में जो एग्जाम्पल दिया हुआ है वो एल्स्टोनिया का एग्जाम्पल है। अगर इसके बारे में नहीं सुना तो नीरियम देखा होगा बच्चों, देखा ज़रूर होगा, आपको पता नहीं होगा उसको नीरियम बोलते हैं, इसको हिंदी में कनेर बोलते हैं, ठीक है। आसपास बहुत कॉमन प्लांट है, इसके येलो कलर के फ्लावर जो बहुत कॉमन है वो दिख जाते हैं, और आप उसमें देखोगे तो आपको इसी टाइप का क्या दिखाई देता है, लीफ। एक नोड से बहुत सारे लीफ। हमने कभी इतना गौर किया ही नहीं बच्चों पेड़ों को। आप आसपास पे भी गुजरोगे ना, आपको ऐसे पेड़ दिखाई देंगे जहां पर एक नोड से दो से ज़्यादा लीफ निकलती है। तो such type of arrangement is said to be whorled Phyllotaxy. तो Phyllotaxy तो हमने खत्म कर ली बच्चों। अब हम चलेंगे with respect to modification of leaf. तो लीफ क्यों मॉडिफाई हो रही है, पर्पस क्या है? क्योंकि हर चीज़ के मॉडिफिकेशन के पीछे का कुछ रीजन होता है, है ना। So let's start the very first reason. यार हम प्याज खाते हैं, why do we eat?
ठीक है, क्यों? क्योंकि उसमें क्या है, फूड स्टोर्ड है। ठीक है, गार्लिक खाते हैं उसमें भी फूड स्टोर्ड है। किसका मॉडिफिकेशन है? That is a modified leaf. और जब लीफ में खाना भर जाता है, ऐसी लीफ को हम फ्लैशी लीव्स बोलते हैं। तो सबसे पहला मॉडिफिकेशन का पर्पज हम पढ़ रहे हैं स्टोरेज ऑफ फूड। क्या पढ़ रहे हैं? Storage of food. और इसका एग्जाम्पल क्या है बच्चों? Onion and, onion and garlic. उसके बाद हमने पढ़ा था बच्चों कि ये जो एलोवेरा होते हैं, एलोवेरा सबने देखा है बच्चों, एलोवेरा ऐसे ऐसे लंबे लंबे होते हैं जिसमें क्या भरा होता है, जेल। इसकी ये जो स्टेम है, इसकी स्टेम को हम फाइलोक्लेड बोलते हैं, है ना, ये हमने स्टेम में पढ़ लिया था। तो इसकी स्टेम क्यों मॉडिफाई हुई थी? क्योंकि जो इसकी लीव्स होती है ये किस फॉर्म में आ जाती है, कांटे का। एलोवेरा में जो आपको कांटे दिखाई देते हैं ना बच्चों, जो स्पाइन दिखाई देता है वो क्या है, वो मॉडिफाइड लीफ है। रीजन बताया था ना बच्चों, क्योंकि ये जीरोफिटिक प्लांट्स है, इनमें अगर लीफ रहेगी ना तो लीफ पर स्टोमेटा होता है जिससे ट्रांसपिरेशन बहुत ज़्यादा होगा। तो लीफ क्या करती है, उसको चाहिए नहीं इतना ट्रांसपिरेशन, क्योंकि डेजर्ट में अगर पानी उड़ गया तो पानी लेने के लिए बारिश होनी चाहिए, और आपको पता है कि बारिश का तो नामो निशान नहीं है वहाँ पर, प्रेसिपिटेशन बहुत कम है, ठीक है, उड़ा तो देंगे, लाएँगे वापस कहाँ से। तो इसीलिए वहाँ की जो लीफ होती है अपना सरफेस एरिया रिड्यूस करने के लिए, to reduce surface area, to reduce surface area, leaves, leaves are modified, modified to spines. तो हम इनको क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं हम लीफ स्पाइंस। एलोवेरा में भी ऐसे ही होता है बच्चों, कैक्टस में भी होता है, ठीक है। और ये क्यों हुआ है, ये इसलिए बने, सरफेस एरिया क्यों कम कर रहे हैं, वाटर लॉस को कम करने के लिए। तो बात लिख लेते हैं, सरफेस एरिया घटेगा तो वाटर लॉस भी घटेगा, ठीक है। तो सेकेंड मॉडिफिकेशन हम क्या पढ़ रहे हैं बच्चों, सेकेंड मॉडिफिकेशन हम पढ़ रहे हैं लीफ स्पाइन। रीजन क्या है, ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड। एग्जाम्पल में हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे एलो एंड कैक्टस, ठीक है। नेक्स्ट क्या है बच्चों, जैसे हमने पढ़ा था कि स्टेम टेंड्रिल में कन्वर्ट हो सकता है to provide support for the purpose of climbing, similarly leaf की भी मॉडिफिकेशन होती है, वो भी ऐसे कोइल्ड स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाता है, किस पर्पस के लिए, for the purpose of support, ठीक है। जैसे वहाँ पर हमने पढ़ा था ना घिया तोरी, तोरी में आपको स्टेम की मॉडिफिकेशन दिखती है, और लीफ टेंड्रल कहाँ दिखेगा, कहाँ पर लीफ का मॉडिफिकेशन होता है in the form of tendril, pea में, गार्डन पी लिख लो, and sweet pea लिख लो। गार्डन पी वही है बच्चों जो हम खाते हैं, जिस पर मेंडल ने एक्सपेरिमेंट किया था। इसका साइंटिफिक नेम पाइजम सटाइवम है, पाइजम सटाइवम है। स्वीट पी का साइंटिफिक नेम होता है लथाइरस ऑडोरेटस। क्या होता है? लथाइरस ऑडोरेटस। सो याद रखना इसमें किसकी मॉडिफिकेशन होती है बच्चों? It's the modified leaf not stem. ठीक है, नेक्स्ट है बच्चों फोर्थ, फोर्थ इज फाइलॉड। फाइलॉड। अब फाइलॉड और फाइलोक्लेड सुनने में बिल्कुल सेम है, बट जमीन आसमान का फर्क है। फाइलोक्लेड क्या होता है? ये मॉडिफाइड स्टेम होता है। ठीक है, क्या होता है बच्चों? ये, ये मॉडिफाइड स्टेम होता है। क्यों बनता है? पढ़ चुके हैं। फाइलॉड क्या होता है? फाइलॉड होता है मॉडिफाइड पेटियोल। मॉडिफाइड पिटियोल। आपको पता है ना पिटियोल क्या है? पिटियोल लीफ की डंडी है, तो उसको पतला होना चाहिए। डंडा कितना ही आपको पता है बहुत चौड़ा तो होता नहीं, इट्स डंडी, इट्स स्टॉक, तो पतला सा होना चाहिए। बट आप यहाँ पर देख सकते हो ये डायग्राम है, ये किसका डायग्राम है बच्चों? ये ऑस्ट्रेलियन अकेशिया एक स्पीशीज है, ये उसका आपको पिक्चर दिखाई दे रहा है, ऑस्ट्रेलियन अकेशिया। तो ऑस्ट्रेलियन अकेशिया की ये क्या है? ये लीव्स है। ऑस्ट्रेलियन अकेशिया की जो लीव्स होती है ना बच्चों, आप देखो कितनी छोटी हैं और बहुत कम टाइम के लिए होती है। एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है the leaves are small and the short lived. तो स्मॉल है तो भैया सरफेस एरिया बहुत कम है, फोटोसिंथेसिस इतनी एफिशिएंटली कर नहीं पाएँगी। चलो अगर कर भी लेती हैं बट फॉर अ टेम्पररी के लिए, टेम्पररी टाइम बीइंग के लिए कर पाएँगी। क्यों? क्योंकि ये शॉर्ट लिव्ड है ना, इसके बाद तो खत्म हो जाएँगी। तो इसके बाद इनका फोटोसिंथेसिस कौन करेगा? किसने ली रिस्पॉन्सिबिलिटी? फाइलॉड ने। फाइलॉड वैसे तो पतला होना चाहिए था, बट आप यहाँ पर देखो ये क्या है, ये पिटियोल है। पिटियोल को तो पतला होना चाहिए था, बट यहाँ पर देखो पिटियोल क्या है, फ्लैट स्ट्रक्चर है। ठीक है, पिटियोल कैसा हो गया, फ्लैट और एक्सपेंडेड है और ग्रीन कलर का है। और इसी मॉडिफाइड पेटियोल को हम क्या बोलते हैं, फाइलॉड। ठीक है, तो फाइलॉड क्या है बच्चों, मॉडिफाइड पेटियोल है। ठीक है, और कैसा है, फ्लैट स्ट्रक्चर है, expanded green structure, expanded green structure. और ये बना क्यों, किस पर्पस के लिए बना है, for purpose of photosynthesis, for purpose of photosynthesis. किसमें बना है, ऑस्ट्रेलियन अकेशिया में। क्यों बना है, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन अकेशिया की लीव्स बहुत छोटी और शॉर्ट लिव्ड होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो मॉडिफिकेशन है, the last modification of leaf is leaf picture. आपने डिस्कवरी चैनल पर देखा होगा बच्चों, there are certain insectivorous plants.
ठीक है, there are certain insectivorous plants, और उन इंसेक्टिवोरस प्लांट्स में आपको ये दिखाई देता है, ये झोला, ठीक है, ये बैग। तो ये जो बैग है इसको हम बोलते हैं लीफ पिचर। क्यों? क्योंकि ये जो पिचर बना है ना, ये जो बैग बना है, this is modified leaf only. जैसे ही इसमें इंसेक्ट ट्रैप होता है, जैसे ही इसमें इंसेक्ट आएगा, ये जो ढक्कन है ना, इसका ढक्कन बंद हो जाएगा। तो ये जो आपको पिचर दिखाई दे रहा है, इसको हम बोलते हैं बच्चों पिचर। तो पिचर किसका मॉडिफिकेशन है? It is modified leaf lamina, ठीक है। और लीफ का जो एपेक्स होता है ये इसका ढक्कन बना लेता है, लिड। तो ये लिड किससे बना है? It is modified leaf apex, ठीक है। और इस तरीके का पिक्चर किसमें दिखाई देता है बच्चों? इस तरीके का पिक्चर इंसेक्टिवोरस प्लांट्स में दिखाई देता है। किसमें? इंसेक्टिवोरस प्लांट्स लाइक, जो एनसीईआरटी एग्जाम पे लिखती है फटाफट लिख लो बच्चों, that is Venus fly trap, Venus fly trap, bladderwort, Nepenthes etcetera. ऐसे प्लांट्स में आपको बच्चों लीफ मॉडिफाई हो जाते हैं इस पिक्चर को बनाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है, जब आप पढ़ोगे प्लांट किंगडम तो आप वहां पर न्यूट्रिशन डिस्कस करोगे। वैसे हमें पता है दे आर फोटोसिंथेटिक, बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं इंसेक्टिवोरस क्यों बोल रहे हैं। There are certain insectivorous plants, NCERT ने एक बात लिखी हुई है, तो जब हम डिटेल में पढ़ेंगे किंगडम प्लांटे तो वहां पर हम डिस्कस कर लेंगे डिफरेंट टाइप ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है। नेक्स्ट है, so the leaf part is over, next will be moving towards inflorescence. Inflorescence बच्चों आप चाहे रोज का गमला देख लो, कोई भी एक पौधा देखो, तो हम तो हमेशा एक फ्लावर के रिस्पेक्ट में बात करते हैं, बट क्या एक गमले में, एक पौधे में एक ही फ्लावर लगता है? बहुत सारे रोज लग सकते हैं ना रोज के गमले में, रोज वाले पौधे में। सेम गोज विद गेंदा, है ना। तो वो जो डिफरेंट अरेंजमेंट है फ्लावर की एक पौधे के अंदर, उसको बोला जाता है इन्फ्लोरेसेंस। फॉर एग्जाम्पल ये डायग्राम देखो, थोड़ा सा समझने के लिए डायग्राम देखो। यहाँ पर एक ये पौधा है, इस पौधे में फ्लावर कैसे निकल रहा है, इधर इधर ऑल्टरनेट डायरेक्शन में ऐसे निकल रहा है। यहाँ पर देखो फ्लावर कैसा निकल रहा है, बड़ा वाला यहाँ पर, ओल्ड फ्लावर यहाँ पर, यंग फ्लावर साइड में। तो ये जो अरेंजमेंट है फ्लावर की एक एक्सिस के ऊपर, उसको बोला जाता है इन्फ्लोरेसेंस, ठीक है। ये एक्सिस कौन सी है, ये वाली एक्सिस है। तो जिस एक्सिस पर सारे के सारे फ्लावर्स अरेंज है, देखो ये बड़ा वाला, फिर ये वाला, ये वाला, ये वाला, इन सबकी एक कॉमन एक्सिस है जिस पर ये सारे फ्लावर्स अरेंज्ड है। इसको बोला जाता है बच्चों फ्लोरल एक्सिस। क्या बोला जाता है? फ्लोरल एक्सिस, या इसको हम बोलते हैं पेडेंकल। क्या बोलते हैं बच्चों? पेडेंकल। तो how you gonna define the inflorescence? So inflorescence क्या है? Arrangement of flower on floral axis, और फ्लोरल एक्सिस को हम क्या बोलते हैं बच्चों? पेडेंकल, ठीक है।
जो फ्लावर की डंडी है, देखो बच्चे ना कंफ्यूज होते हैं बच्चों फ्लावर की डंडी में, ये है फ्लावर की डंडी, दिस इज डंडी ऑफ फ्लावर स्टॉक। तो जो फ्लावर की डंडी होती है हम उसको बोलते हैं पेडिसल, और जो इन्फ्लोरोसेंस की डंडी होती है, इन्फ्लोरोसेंस की एक्सिस होती है, उसको हम बोलते हैं peduncle. Don't get confuse, I am repeating it again. जो फ्लावर की डंडी पेडिसल, जो फ्लोरल एक्सिस जिसपे सारे फ्लावर्स अरेंज होते हैं, that is called as peduncle. ठीक है, तो यहां पर हमने लिखा है ना, तो stalk of flower is known as pedicel. बच्चों पेडिसल बहुत प्रोमिनेंट हो तो हम कहते हैं कि पेडिसल अगर सॉरी पेडिसल अगर प्रेजेंट है तो हम उसको क्या बोलते हैं, पेडिसिलेट फ्लावर, पेडिसिलेट फ्लावर। और अगर आपको फ्लावर में कोई डंडी नहीं दिखाई दे रही प्रोमिनेंटली तो व्हाट वी से कि पेडिसल इज एब्सेंट, तो ऐसे फ्लावर को हम क्या बोलेंगे, सिसाइल फ्लावर। क्या बोलेंगे बच्चों, सिसाइल फ्लावर। ठीक है, नेक्स्ट जब हम बात करते हैं एनसीईआरटी में बच्चों, तो यहां पर इन्फ्लोरोसेंस में सिर्फ दो ही टाइप्स एक्सप्लेन्ड है, one is racemose and one is cymose. जब आप फैमिली पढ़ोगे तो आपको वहां पर ऐसे नए नए नाम मिलेंगे जो एनसीईआरटी ने टर्म शुरुआत में एक्सप्लेन नहीं किए, यहां पर एक्सप्लेन नहीं किए। जैसे आपको यहां पर एक नाम दिखाई दे रहा है सॉलिटरी और यहां पर एक नाम दिखाई दे रहा है एक्सिलरी। इन इन्फ्लोरोसेंस को क्या बोलते हैं, सॉलिटरी का मतलब क्या है, अकेला, सॉलिट्यूड। तो अगर लिली का पौधा देखा होगा बच्चों, तो लिली का जो गमला है उसमें सारे लिली के जो फ्लावर होंगे, मान लो ये लिली का गमला बना लो एक, है ना, इसमें लिली का पौधा है, ठीक है, तो उसमें जो इस तरीके के बहुत सारे आपको एक्सेस दिखाई देंगे। तो लिली के पौधे में क्या होता है बच्चों, हर एक फ्लावर एकदम टिप पर अरेंज होगा। और अब अगर मान लो ये इस फ्लावर की बात करो, ये देखो ये क्या है, ये लिली का फ्लावर है, फॉर एग्जाम्पल ये एक लिली का फ्लावर है। तो जिस इस फ्लावर की अगर हम बात करें, इसके इस एक्सिस पर, एक सेकेंड, हाँ, इसके इस एक्सिस पर और कोई फ्लावर दिखाई दे रहा है नहीं, ये अकेला मौजूद है। इस वाले फ्लावर के इस एक्सिस पर कोई है नहीं, अकेला मौजूद है। तो हर एक फ्लावर अकेला जब मौजूद होता है तो ऐसे इन्फ्लोरेसेंस को हम क्या बोलते हैं, सॉलिटरी। और ये किसमें मिलता है बच्चों, एक फैमिली में पढ़ोगे आप, that is lily, belongs to Liliaceae family. Axillary में क्या होता है, एक्सिलरी में ये स्टेम है या साइड से फ्लावर निकले, दिस इज फ्लावर। और हमेशा जितने भी फ्लावर उस पौधे में से निकल रहे हैं, सारे फ्लावर की अरेंजमेंट एग्स-, एक्सिलरी हो, या तुम इसको लेटरल भी बोल सकते हो, लेटरली निकले तो हम उसको क्या बोलते हैं, एक्सिलरी इन्फ्लोरेसेंस। और ये किसमें मिलता है, सोलेनेसी।
सोलेनेसी। अगर आपने टमाटर का फ्लावर देखा है तो उसमें इसी तरीके के सारे फ्लावर अरेंज होते हैं साइड में, ठीक है। So this is solitary and axillary inflorescence. Next जो एनसीईआरटी अच्छे से डिस्क्राइब करती है दैट इज रेसिमोस एंड साइमोस। इसको डायग्राम से ही समझना है। ये देखो, अगर मैं इस डायग्राम की बात करूं बच्चों तो दोनों डायग्राम में फर्क क्या है। यहां पर, यहां पर आप देखो इसकी जो कॉमन एक्सिस है इसके टॉप पर कोई फ्लावर नहीं दिखाई दे रहा है ना। दैट मीन्स इसका ये जो टिप है, इसका ये जो टिप है ये फ्लावर में कन्वर्ट हुआ ही नहीं है। दैट मीन्स इसका जो टिप के पास मेरिस्टेम है वो एज इट इज रह, रह गया है। आपको पता है ना टिप के पास मेरिस्टेम होते हैं, उसको एपिकल मेरिस्टेम बोलते हैं, एनाटॉमी वाले चैप्टर में पढ़ा हुआ था हमने। दैट मीन्स इसका मेरिस्टेम खर्च नहीं हुआ है, दैट मीन्स वो मेरिस्टेम एक्टिव है और वो मेरिस्टेम क्या करेगा, स्टेम की हाइट बढ़ाता चला जाएगा, ठीक है। तो रेसिमोज हम क्या लिखेंगे कि जो शूट एपेक्स है, the shoot tip continues to grow, continues to grow. Why? क्योंकि shoot tip, shoot tip is not converted, shoot tip is not converted into flower, ठीक है। अब ये तो बढ़ता ही चला जाएगा, दैट मीन्स इसकी हाइट इंक्रीज होते ही चली जाएगी, है ना। तो दैट मीन्स इसकी जो ग्रोथ होगी वो कैसी होगी, that would be unlimited growth, that would be unlimited growth. बच्चों गेंदा का फूल अगली बार लगाओ ना विंटर में, क्योंकि विंटर सीजन में ही लगाते हैं मैरीगोल्ड, क्योंकि उसका टाइम वही है, उसका सीजन वही है, वो एनुअल प्लांट है, उसका लाइफ स्पैन एक ही टाइम के लिए है, एक ही सीजन के लिए, अगले सीजन तक तुम उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो गेंदे में देखना हमेशा इसी तरीके से आपको स्टेम एक्सिस दिखाई देगा, वो बढ़ता चला जाता है क्योंकि उसका जो टिप है वो कभी कंज्यूम नहीं होगा फ्लावर बनाने में। तो ऐसे गेंदे के जो सारे फूल हैं उनके अरेंजमेंट को हम बोलेंगे रेसिमोस इनफ्लोरेसेंस। तो आप लिख सकते हो यहां पर मैरीगोल्ड, ठीक है, सनफ्लावर, ल्यूपिन एक्सेट्रा, इन सब में क्या है बच्चों, रेसिमोस इनफ्लोरेसेंस है। और एक और चीज, एक और चीज यहां पर देखो, जो फ्लावर है वो आ कैसे रहा है, साइडवेज आ रहा है। कैसे आ रहा है, साइडवेज, क्योंकि बीच में तो बन ही नहीं रहा, साइडवेज आ रहा है। तो सबसे बड़ा ओल्ड फ्लावर वो पहले आ गया, उसके बाद में उससे थोड़ा यंग यहाँ पर, उससे और यंग इधर साइड में, सबसे यंग सबसे ऊपर है। तो जो सबसे यंग फ्लावर है वो सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है, सबसे ओल्ड फ्लावर है वो सबसे नीचे दिखाई दे रहा है। अभी जस्ट मैंने आपको लीफ का एग्जाम्पल लेकर के एक अरेंजमेंट पढ़ाई थी कि लीफ बड़ी वाली सबसे नीचे, सबसे छोटी वाली सबसे ऊपर। इसमें भी यही है, फ्लावर जो सबसे बूढ़ा है वो सबसे नीचे, जो सबसे यंग है वो सबसे ऊपर। उसको हम क्या बोलते हैं, इस तरीके का अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं, एक्रोपिटल अरेंजमेंट। क्या बोलते हैं बच्चों, एक्रोपिटल अरेंजमेंट। तो आप याद रखना कि रेसिमोज इनफ्लोरेसेंस में जो फ्लावर अरेंज होते हैं वो किस तरीके से होते हैं? एक्रोपिटल। एक्रोपिटल का मतलब क्या है? जो ओल्डेस्ट वाला होगा वो बेस पर होगा, जो यंगेस्ट वाला होगा वो टिप पर होगा, एपेक्स पर होगा। यहां पर क्या हो रहा है देखो, ये जो स्टेम की टिप थी ये क्या हो गई, ये तो फ्लावर बना दी है। दैट मीन्स इसका मेरिस्टेम खर्च हो गया है फ्लावर बनाने में। अब इसके पास मेरिस्टेम बचा ही नहीं तो इसकी हाइट बढ़ेगी? बिल्कुल भी नहीं, है ना। तो हम इसको लिखेंगे साइमोज में क्या होगा कि जो शूट टिप है, shoot tip terminates into flower, shoot tips terminate into flower. तो अगर ये फ्लावर बनाने में खर्च हो गया बच्चों तो हाइट कैसे बढ़ा सकता है, है ना। दैट मीन्स कि shoot tip, shoot tip has limited growth. कैसी ग्रोथ है इनकी? Limited growth. दैट मीन्स बच्चों ये प्लांट कभी ऐसे सीधा सीधा नहीं बढ़ सकते, ये हमेशा जब इनको नया फ्लावर बनाना होगा देखो कहाँ पर बन रहा है, साइड में बन रहा है। अब तुम सोच रहे हो कि मैम ये भी आ गया, ये भी आ गया, अब कहाँ बनेगा? ये इसके साइड में बनाएंगे, ठीक है, ये इसके साइड में बनाएंगे। तो हमेशा ये इस तरीके से ग्रो करेंगे, ना कि इस तरीके से। तो इनकी हाइट अनलिमिटेड नहीं होगी, है ना। और आप देखो यहाँ पर ओल्ड फ्लावर ऊपर है, यंग फ्लावर नीचे है। तो इस तरीके की अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं? बेसिपिटल। क्या बोलते हैं बच्चों? बेसिपिटल अरेंजमेंट। बेसिपिटल कैसे याद करोगे? बेस, बेसिपिटल को रिलेट करना बेस से, तो कौन बेस पर है यहाँ पर? यंग वाला बेस पर है और ओल्डेस्ट वाला फ्लावर कहाँ पर है बच्चों? टिप पर, और यू कैन से एपेक्स पर। और इस तरीके का अरेंजमेंट आपको कहाँ पर दिखाई देगा? आलू वाले पेड़ में, आलू वाली फैमिली में, सोलेनम, ठीक है, टीक जिसके फर्नीचर बनते हैं, ठीक है, begonia, and you can write just etcetera, क्योंकि आगे, आगे जब फैमिली पढ़ोगे तो उसमें भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स पढ़ने होंगे, ठीक है बच्चों। इस, ये जो टॉपिक है ना ये बहुत मिलता जुलता है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि जब वो एग्जाम में बैठते हैं ऑप्शन आ जाता है, उनको समझ में नहीं आता किधर एक्रोपिटल था, किधर बेसिपिटल था, किधर लिमिटेड थी, किधर अनलिमिटेड। ऐसे मिलते जुलते टॉपिक में आप क्या किया करो, आप सिर्फ एक ही याद किया करो, आप सिर्फ रेसिमोज याद कर लो, क्योंकि एनसीईआरटी में यहाँ पर ऐसा तो कोई एग्जाम्पल नहीं है, जो एग्जाम्पल है फैमिली में दिया हुआ है। तो अगर आप रेसिमोज याद कर लोगे तो बाय डिफॉल्ट आपको साइमोज याद होगा, क्योंकि दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है, ठीक है। तो आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे एंडार्क और एक्सार्क के लिए भी मैंने यही बताया था, ठीक है। सो बच्चों इन्फ्लोरेसेंस तो हमने पढ़ लिया है, कल हम पढ़ेंगे with respect to the flower कि फ्लावर क्या होता है, and we are going to discuss the different terminologies related to flower. But before ending the class let's discuss some of the questions. Pencil लेकर के साथ में बैठो, साथ ही साथ आप करते चलोगे, ठीक है, लास्ट में क्योंकि आपको अपने आप को मार्क्स देना है।
ओके, सो पहला है कि लीफ ओरिजिनेट कहाँ होती है, तो सबको पहली बात आपको हमने बता रखा है बच्चों कि लीफ नोड से ओरिजिनेट होती है, क्योंकि नोड के पास क्या होता है, मेरिस्टेम। और इतना दिमाग तो बच्चों आपको पता चल गया होगा, है आपके पास इतना, बस सही तरीके से लगाना है कि नोड कहाँ पर होता है, शूट पर। पहला ऑप्शन रूट देखा है, कतई गलत, ठीक है, ये हटा दो। एक्रोपिटल सही दे रखा है, बट हम एक का सही देख करके क्या करेंगे जब पूरा ऑप्शन ही गलत हो गया। नेक्स्ट है फ्लोरल मेरिस्टेम और बेसिपिटल। बच्चों फ्लोरल वर्ड रिलेटेड है फ्लावर से, तो हम यहाँ पर फ्लावर नहीं बात कर रहे हैं, हम किसकी बात कर रहे हैं, लीफ की बात। और बेसिपिटल तो बिल्कुल ही गलत। शूट एपिकल मेरिस्टेम और एक्रोपिटल, इंटरनोड से तो निकल ही नहीं सकता, सरासर गलत है, क्योंकि इंटरनोड मैच्योर टिश्यू का पार्ट है, परमानेंट टिश्यू कुछ नया नहीं बना सकता, है ना। तो हमारे पास ऑप्शन क्या बच्चों, option number C. Which of the following is not the part of leaf? पूरा लीफ डिस्कस किया था हमने। ओहो, पेडिसल क्या होता है बच्चों, पेडिसल लीफ का पार्ट है, पिटियोल लीफ की स्टॉक होती है तो फ्लावर का पार्ट है बच्चों। पहला ही ऑप्शन हमें गलत मिल गया, है ना। लीफ बेस, पेटियोल, लेमिना, ये सारे के सारे लीफ के पार्ट हैं। Leaf base may bear two lateral small leaf like structure, ठीक है। इसको हमने क्या बोला था कि लीफ बेस के अराउंड ये छोटी सी, ये मान लो ये लीफ बेस है, तो लीफ बेस के around reduce leaf like structure होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, स्टिप्यूल। और डिपेंड करता है प्लांट के ऊपर, कभी कभार ये मॉडिफाई भी हो सकती है in the form of spine और in the form of tendril. तो ये देखो यहाँ पर है, ठीक है। Next, swollen leaf base found in leguminous plant. Swollen फूले हुए लीफ बेस जैसा दाल में मिलता है, ठीक है, चने में मिलेगा, उसको हम क्या बोलते हैं, पल्विनस, ठीक है, क्या बोलते हैं बच्चों, पल्विनस। नेक्स्ट है which of the following plant show alternate phyllotaxy. तो ऑल्टरनेट मतलब एक नोड से एक लीफ, दूसरी जब निकलेगी दूसरे नोड से निकलेगी, ऑल्टरनेट डायरेक्शन भी देख सकते हो। तो ये हमने पढ़ा था चाइना रोज में, मस्टर्ड में और सनफ्लावर में। सनफ्लावर में C M S city Montessori school, ऐसे याद रख सकते हो ऑल्टरनेट Phyllotaxy का एग्जाम्पल। तो देख लो यहाँ पर क्या है, सनफ्लावर। नीरियम गुआवा में पढ़ा था, सॉरी नीरियम वर्ल्ड का एग्जाम्पल था, ठीक है। गुआवा और कैलोट्रोपिस ऑपोजिट के थे, ठीक है। The petiole expand and become green, ये हमने पढ़ा है ना, उसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, फाइलोड। और फाइलोड किस में मिलता है, फाइलोड मिलता है ऑस्ट्रेलियन अकेशिया में, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है the four whorls of a flower. ये सारे, अच्छा ये सारे वर्ल्ड्स के बच्चों, सॉरी फ्लावर के हैं, जो हम कल डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। सो आज के लिए इतना ही बच्चों, रिवाइज करके आना है एनसीईआरटी, ठीक है। सो नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे बच्चों, तब तक के लिए bye bye and take care.